So hello friends, welcome to Gaurav economic classes. और आज हम लोग पढ़ेंगे कि money सप्लाई या क्रेडिट सप्लाई कैसे कंट्रोल करती है सेंट्रल बैंक। सेंट्रल बैंक कैसे मार्केट में money सप्लाई या क्रेडिट सप्लाई बोल दीजिए, कैसे कंट्रोल करती है। तो इसके दो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, एक होता है क्वांटिटेटिव, एक होता है क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव दो ऐसे इंस्ट्रूमेंट हैं जिनके थ्रू क्या करती है हमारी सेंट्रल बैंक money सप्लाई को कंट्रोल करने की कोशिश करती है। ठीक है, क्वांटिटेटिव में हम बात करते हैं कम या ज़्यादा करने की, हाई या लो की बात करते हैं, और क्वालिटेटिव में हम बात करते हैं किसकी, डायरेक्शन की। ठीक है ना, किसकी बात करते हैं, डायरेक्शन की। ठीक है, तो चलिए क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव को हम थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। क्वांटिटेटिव में सबसे पहला आता है क्या, बैंक रेट। ठीक है, बैंक रेट समझने से पहले सबसे पहली बात आप ये जान लीजिए इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन मतलब होता क्या है। ठीक है, इन्फ्लेशन मतलब होता है महँगाई, जब किसी भी चीज़ के लगातार प्राइसेस बढ़ते हैं, परसिस्टेंट राइज इन प्राइस, आपने सुनी होगी लाइन ये, जब किसी चीज़ के लगातार प्राइस बढ़ते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशन बोलते हैं। ठीक है, तो जैसे मान लीजिए कोई आज चीज़ है पाँच रुपए की है, अगले महीने छः की हो गई, फिर सात की हो गई, फिर आठ की हो गई, अगर नेक्स्ट मंथ मतलब होता जा रहा है, तो ये इन्फ्लेशन के अंदर आएगा। और डिफ्लेशन मतलब क्या होता है, डिफ्लेशन मतलब होता है जिसका किसी चीज़ का क्या होता है, प्राइस कम हो रहा है, मतलब महँगाई से उल्टा सस्ता सस्ता हो रहा है, मार्केट में हर चीज़ सस्ती हो रही है, तो वो भी हमारे लिए अच्छी नहीं है। इन ना ही हमारी इकोनॉमी के लिए इन्फ्लेशन सही है, ना ही हमारी इकोनॉमी के लिए डिफ्लेशन सही है। ठीक है ना, तो इन्फ्लेशन क्यों होता है, नॉर्मली महँगाई क्यों होती है, बोला ये जाता है महँगाई इसलिए होती है, लोग ज़्यादा डिमांड ज़्यादा कर रहे होते हैं, लोग ज़्यादा क्या कर रहे होते हैं, डिमांड ज़्यादा कर रहे होते हैं, इसलिए महँगाई होती है। और लोग ज़्यादा डिमांड क्यों कर रहे होते हैं, लोगों की इनकम ज़्यादा होती है। इनकम को किससे डिनोट करा जाता है, वाई से। ठीक है, तो लोगों की इनकम बढ़ रही हो, जब लोगों की इनकम बढ़ती है तो लोग डिमांड करते हैं, लोग डिमांड जब करते हैं तो लोग इन्फ्लेशन होता है इकोनॉमी में। तो मेन मोटिव यही होता है कि मार्केट से इन्फ्लेशन के टाइम money सप्लाई को कम करना, ताकि लोगों की इनकम कम हो, लोग डिमांड कम करें और इन्फ्लेशन भी कम हो। ठीक है ना, तो इन्फ्लेशन को कम करने का यही तरीका होता है कि लोगों की इनकम जो है, एक तरीके से लोगों के पास जो पैसा है वो क्या करें, या मार्केट में जो money सप्लाई है वो कम हो, तो अभी इन्फ्लेशन कंट्रोल हो सकता है। ठीक है ना, मार्केट में जो पैसा है वो कम हो तभी इन्फ्लेशन कंट्रोल हो सकता है। तो हम समझेंगे बैंक रेट क्या होता है। देखिए बैंक रेट क्या है, बैंक रेट सबसे पहले बात अगर आपको मैं एक क्लियर लैंग्वेज में बताऊं, बैंक रेट वो रेट है जिस रेट में आरबीआई पैसा लेंड करती है कॉमर्शियल बैंक को। ठीक है ना, bank rate is that rate at the, या बोल दीजिए आप bank rate is that rate at that rate at which RBI lend money to commercial bank. जिस रेट में आरबीआई money लेंड करती है कॉमर्शियल बैंक को, उसको हम क्या बोलते हैं, जैसे ये है आरबीआई, ये है एसबीआई। ठीक है, तो आरबीआई ने दस हज़ार रुपये दिए मान लीजिए एसबीआई को, और कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट के, फाइव परसेंट को, तो ये फाइव परसेंट हमारा क्या हो गया, बैंक रेट हो गया। तो बैंक रेट मतलब क्या है, the rate at which RBI lend money to commercial bank. ठीक है, फॉर टू कॉमर्शियल बैंक। ठीक है, अब देखिए यहाँ लाइन लिखी है, bank rate refer to the rate of interest at which RBI lend money to commercial bank. और लोन क्यों देती है कॉमर्शियल बैंक को RBI? For the immediate loan requirement. कोई ना कोई ज़रूरत पड़ जाती है बैंकों को लोन पैसे की, तो वो किसके पास अप्रोच करते हैं? आरबीआई के पास। और बैंक रेट की सबसे अच्छी खासियत ये होती है कि बैंक रेट में जब लोन देती है आरबीआई तो कोई सिक्योरिटीज़ नहीं रख पाती है। बैंक रेट में जब क्या कहते हैं कि आरबीआई लोन देती है कॉमर्शियल बैंक को, तो कोई इन एक्सचेंज सिक्योरिटीज़ नहीं रख पाती, सिर्फ पेमेंट लोन का ही पेमेंट उनको वापस करना होता है आफ्टर सम टाइम पीरियड, ठीक है ना। इसमें सिक्योरिटीज़ कोई नहीं लीज में रख पाती, ठीक है। अब देखिए, अब एक बात समझिएगा आप, मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, ये है आरबीआई, ये है एसबीआई, ये है पब्लिक, ठीक है। अब मान लीजिए आरबीआई ने एसबीआई को टेन थाउजेंड रुपीज़ दिए, टेन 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 के वही टेन थाउजेंड, टेन थाउजेंड दिए फाइव परसेंट के हिसाब से। अब क्या होगा कि आज के टाइम मान लीजिए आरबीआई एसबीआई को टेन थाउजेंड रुपीज़ दे रही फाइव परसेंट के हिसाब से। मान लीजिए कल क्या हो गया, कल हो गया इन्फ्लेशन, ठीक है, मतलब मान लीजिए आफ्टर सम टाइम पीरियड क्या हो गया, इन्फ्लेशन हो गया, महँगाई हो गई मार्केट में। तो आरबीआई अब क्या करेगी, आरबीआई एसबीआई को पैसा तो देगी, बट क्या करेगी, अब महँगे में देगी, मतलब महँगा इंटरेस्ट रेट चार्ज कर देगी, हाई इंटरेस्ट रेट चार्ज करेगी। मान लीजिए अब वो दस हज़ार रुपये देगी तो अब वो फाइव परसेंट नहीं, फाइव परसेंट रेट के हिसाब से नहीं देगी, अब वो देगी सिक्स परसेंट रेट के हिसाब से। अब वो कहेगी कि हम मैं आपको दस हज़ार रुपये तो दे रही हूँ, आरबीआई को बोलेगी कि मैं आपको दस हज़ार रुपये तो दे रहा हूँ, बट आपको six percent rate of interest के हिसाब से वापस करना है, six percent bank rate charge करेगी। तो क्या होगा, एसबीआई को दस हज़ार रुपये किस हिसाब से मिल रहा है, सिक्स परसेंट के हिसाब से। तो एसबीआई जब पब्लिक को लोन देगा तो भाई एसबीआई सिक्स परसेंट के हिसाब से तो पब्लिक को लोन नहीं दे देगा, आर एसबीआई क्या करेगा, एट परसेंट के हिसाब से लोन देगा पब्लिक को, ठीक है ना। तो मार्केट में क्या हो रहा है, मार्केट में पब्लिक को कितने परसेंट में लोन मिल रहा है, एट परसेंट के हिसाब से लोन मिल रहा है। तो पब्लिक सोचेगी ये तो महँगा है, ठीक है, पब्लिक क्या सोचेगी कि भाई ये तो बहुत कॉस्टली पड़ रहा है, बैंकों से लोन लेना बहुत ही कॉस्टली पड़ रहा है। तो पब्लिक क्या होगी, एक तरीके से डिस्करेज होगी, ठीक है ना, एक तरीके से क्या होगी, पब्लिक डिस्करेज होगी। तो वही बात है कि बैंक इन्फ्लेशन के टाइम क्या करा जाता है, बैंक रेट आरबीआई बढ़ा देती है। जैसे ही आरबीआई बैंक रेट बढ़ाती है तो एसबीआई क्या करेगी, जो पैसा लोन में देगी लोगों को तो वो भी उसका भी रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ा देगी। जैसे ही उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ाएगी तो क्या होगा, पब्लिक डिस्करेज होगी पैसा लेने से और इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा। मार्केट में money सप्लाई ज़्यादा होगी नहीं तो लोगों की इनकम नहीं होगी, लोगों की इनकम नहीं होगी तो लोग डिमांड भी ज़्यादा नहीं करेंगे, डिमांड भी ज़्यादा नहीं करेंगे तो इन्फ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा। तो वही बात है, बैंक आप ध्यान रखिएगा इन्फ्लेशन के टाइम बैंक रेट क्या कर दिया जाता है, इंक्रीज कर दिया जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ लिखा है the increase in bank rate is often followed by increase in the market rate of interest. वही बात है, अगर बैंक रेट बढ़ता है। बैंक रेट मतलब जो जिस रेट में आरबीआई पैसा लेंड करती है कॉमर्शियल बैंक को, जिस रेट में आरबीआई पैसा लेंड करती है एसबीआई को, वो होता है बैंक रेट, ठीक है। अगर बैंक रेट बढ़ता है, मान लीजिए पहले बैंक रेट था पाँच परसेंट, अब हो गया छः परसेंट, ठीक है। अगर बैंक रेट बढ़ता है तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ता है, मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ता है। मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है? जिस रेट में कॉमर्शियल बैंक पब्लिक को लोन देती है वो भी बढ़ेगा। अगर बैंक रेट बढ़ेगा तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ेगा। मान लीजिए मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट पहले था सात परसेंट, अब हो गया नौ percent. Market rate of interest वो होता है जिस रेट में कॉमर्शियल बैंक लोगों को लोन देती है, और बैंक रेट वो होता है जिस रेट में आरबीआई पैसा देती है कॉमर्शियल बैंक को। तो अगर सिक्स परसेंट बैंक रेट बढ़ा तो देखिए मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी तो बढ़ गया, नाइन परसेंट हो गया, पहले सेवन परसेंट था कि नहीं था, ठीक है। तो जैसे ही बैंक, जैसे ही बैंक रेट बढ़ता है तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ जाता है। मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब जो जिस रेट में पब्लिक को लोन मिलता है, या जिस रेट में बोल दीजिए कॉमर्शियल बैंक लोन देती है पब्लिक को, ठीक है। तो अकॉर्डिंगली कॉस्ट ऑफ क्रेडिट। अब एक बात बताइए, अगर बैंक रेट बढ़ा तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ जाएगा, मार्केट में लोन भी महँगा मिलेगा। जब मार्केट में लोन भी महँगा मिलेगा तो लोगों कॉस्ट ऑफ कैपिटल महँगी होगी कि नहीं मार्केट में? कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब समझ रहे हैं, लोगों को लोन लेना महँगा होगा कि नहीं होगा? कॉस्ट ऑफ कैपिटल, मान लीजिए कोई बिजनेसमैन गया लोन लेने बैंकों में, ठीक है, तो कोई अगर बिजनेसमैन लोन लेने जाएगा, पहले ही से बैंक रेट बढ़ा हुआ है तो क्या होगा? पहले से अगर बैंक रेट बढ़ा हुआ है तो कॉमर्शियल बैंक क्या करेगी? मार्केट रेट भी बढ़ाएगी, और मार्केट रेट बढ़ाएगी तो पहले से लोगों को अब महँगा पड़ेगा लोन लेना, ठीक है। पहले का जितना, पहले में जितना मिल जाता था लोन, उससे ज़्यादा अब उनको क्या कहते हैं, उससे ज़्यादा इंटरेस्ट देना पड़ेगा इस बार। तो कॉस्ट ऑफ क्रेडिट मतलब समझ रहे हैं, कॉस्ट ऑफ, अब पैसा लेना बैंकों से क्या हो जाएगा, महँगा हो जाएगा, ठीक है ना। तो वही बात लिखी है यहाँ। तो जब बैंक रेट इंक्रीज होता है तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी इंक्रीज होता है, जब market rate of interest increase होता है तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल मतलब कि पैसा भी, पैसा लेना भी महँगा हो जाता है बैंकों से, और जिसकी वजह से क्या होता है, पब्लिक डिस्करेज होती है, जिसकी वजह से पब्लिक डिस्करेज होती है तो वो क्या होती है, वो लोन नहीं लेने आती। जब वो लोन लेने नहीं आती तो मार्केट में money सप्लाई कम होती है, मार्केट में money सप्लाई जब कम होती है तो इन्फ्लेशन कंट्रोल होता है, इन्फ्लेशन कंट्रोल होता है तो ये हमारी इकोनॉमी के लिए सही है। ये पूरी बुकिश लैंग्वेज थी, मैंने आपको इसलिए पढ़ के बताई ताकि आप जब करें तो आपको समझ। तीन टर्म थे, बैंक रेट मतलब होता है एसबीआई जो जिस रेट में लोन देती है कॉमर्शियल बैंक को, वो हो गया बैंक रेट। और जिस रेट में क्या कहते हैं कि कॉमर्शियल बैंक लोन देते हैं पब्लिक को, वो होता है मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट। जब बैंक रेट बढ़ेगा तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ेगा, जब मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा तो अब लोगों को पैसा लेना बहुत ही महँगा पड़ेगा बैंकों से, ठीक है ना। वही कॉस्ट ऑफ कैपिटल अब बढ़ेगी, ठीक है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल बोल दीजिए, कॉस्ट ऑफ क्रेडिट बोल दीजिए। और डिफ्लेशन के टाइम जस्ट उल्टा कर देंगे, डिफ्लेशन के टाइम क्या होगा, बैंक रेट कम होगा, तो बैंक रेट अगर कम होगा तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम होगा, मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम होगा तो पब्लिक को अब सस्ते इंटरेस्ट में पैसा मिल जाएगा, ठीक है ना। तो डिफ्लेशन टाइम क्या होता है, बैंक रेट कम कर दिया जाता है, इन्फ्लेशन टाइम बैंक रेट बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। यही यहाँ बात लिखी है कि on the other hand bank rate is decrease, market rate of interest भी डिक्रीज हो जाएगा, कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी कम हो जाएगी, पहले से लोगों को सस्ता पड़ेगा पैसा लेना बैंकों से, और डिफ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा, ठीक है ना। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओपन मार्केट ऑपरेशन देखिए, यहाँ तो कट करा है, मैंने किसी बच्चे की बुक से लिखा था, मतलब लिया था। एक्चुअली में क्या है, इस साल ये चीज़ कट गई है, मतलब टू थाउजेंड जो ट्वेंटी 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 वन का सेशन है उस साल ये चीज़ डिलीट हो गई। बट नाइन चैप्टर में आपने problem of excess and deficient demand पढ़ा है, तो उसमें इस ये चीज़ का यूज़ है, तो इसलिए मैं ये चीज़ पढ़ा रहा हूँ कि यहाँ तो चलिए कट गया है बट वहाँ नहीं कटा है, उस चैप्टर के लिए वो चीज़ डिलीट नहीं हुई है, तो उसके पर्पज़ से आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। तो थोड़ी सी चीज़ें हैं, पढ़ लीजिए, अच्छा ही रहेगा आपके लिए, ठीक है। ओपन मार्केट ऑपरेशन में क्या होता है, ओपन मार्केट ऑपरेशन मतलब होता है जब, ध्यान सुनिएगा, ओपन मार्केट ऑपरेशन मतलब होता है जब आरबीआई गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़, जब आरबीआई गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ ओपन मार्केट में सेल और परचेज करती है तो उसे हम क्या बोलते हैं, ओपन मार्केट ऑपरेशन। When लिखा है ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है, sale and purchase of securities in the open market, sale and purchase of securities होता है in the open market by the RBI. और सिक्योरिटीज किसकी रहती हैं, आरबीआई, सॉरी गवर्नमेंट की रहती हैं। और कौन बेचता खरीदता है, आरबीआई। सिक्योरिटीज गवर्नमेंट की आरबीआई सेल करती है गवर्नमेंट के बिहाफ में, ठीक है ना। गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज कौन खरीदता बेचता है ओपन मार्केट ऑपरेशन में, आरबीआई, ठीक है। अब गवर्नमेंट की सिक्योरिटी कोई भी हो सकती है, नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट भी हो सकता है, ट्रेजरी बिल भी हो सकते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज कुछ भी हो सकते हैं, ठीक है। अब गवर्नमेंट अपनी सिक्योरिटीज़ क्यों इशू करती है भाई, एक एक्चुअली में होता क्या है कि गवर्नमेंट को जब पैसे की ज़रूरत होती है तो गवर्नमेंट क्या करती है, बोरोइंग करती है बाहर से अपनी एक सिक्योरिटीज़ एक तरीके का पेपर होता है कि हाँ उसमें लिख दिया जाता है कि हाँ आप, आप अभी ये सिक्योरिटीज़ परचेस करिए। जैसे मान लीजिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, मैंने एक, एक पेपर लिखा, मेरा, मेरी सिक्योरिटीज़ तो कोई नहीं खरीदेगा क्योंकि मेरे, मैं एक कोई अथॉरिटी तो हूँ नहीं, ठीक है ना। तो मान लीजिए गवर्नमेंट ने कोई सिक्योरिटी अपनी इशू करी, मान लीजिए एक पेपर उसने लिख के दे दिया कि जो ये सिक्योरिटी परचेस करेगा उसको अभी तो ये सिक्योरिटी नाइन नाइन्टी रुपीज़ की परचेस करनी पड़ेगी, बट आफ्टर वन ईयर वो अगर ये सेल करने आएगा सिक्योरिटीज़ तो मैं उसे क्या कहते हैं कि मान लीजिए ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ दूंगा, ठीक है ना। तो जब गवर्नमेंट को पैसे की नीड होती है तो गवर्नमेंट क्या करती है, सिक्योरिटीज़ मार्केट में क्या करती है, मार्केट में अपनी सिक्योरिटी सेल करती है, ताकि उसके पास लोग बोरो करते हैं वो सिक्योरिटीज और पैसा आ जाता है, पैसा आ जाता है तो गवर्नमेंट वो अपना फंड में कहीं वेलफेयर में लगाती है, और फिर उसके बाद एक साल बाद वही पैसा, ये एक साल बाद दो साल जब मैच्योर होती है वो सिक्योरिटी तो उसको पे ऑफ करना पड़ता है। तो गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ होती हैं, उसके काफ़ी मतलब पर्पस होते हैं, ठीक है। तो आप ये समझिए कि ओपन मार्केट ऑपरेशन में क्या होता है कि गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज़ आरबीआई सेल या परचेज करती है, ठीक है, ये बात आप समझ गए।
अब एक बात बताइए, इन्फ्लेशन चल रहा है मार्केट मार्केट में महँगाई चल रही है, ठीक है, तो इन्फ्लेशन के टाइम सिक्योरिटीज सेल करना सही रहेगा कि परचेज करना सही रहेगा? मान लीजिए इन्फ्लेशन मतलब होता क्या है? इन्फ्लेशन मतलब होता है महँगाई, और महँगाई को क्या करना है? कंट्रोल करना है आरबीआई को, महँगाई को और बढ़ाना नहीं है, महँगाई को कंट्रोल करना है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना है, और डिफ्लेशन को भी कंट्रोल करना रहता है। तो इन्फ्लेशन कैसे कंट्रोल होगा? इन्फ्लेशन तभी तो कंट्रोल हो पाएगा जब मार्केट में money सप्लाई कम होगी। भाई इन्फ्लेशन क्यों है? क्योंकि लोगों की इनकम ज़्यादा है, लोगों की इनकम ज़्यादा है, लोग डिमांड ज़्यादा कर रहे हैं, ठीक है ना। तो इन्फ्लेशन कैसे कम होगा? इन्फ्लेशन कैसे कम होगा? जब मार्केट में लोगों की इनकम कम हो या मार्केट में money सप्लाई थोड़ी कम हो, ठीक है। अगर money सप्लाई कैसे कंट्रोल करनी, अब लोगों से ये तो कहेंगे नहीं आप लोग खर्चा कम करिए महँगाई चल रही है, ऐसा कुछ नहीं। मार्केट में money सप्लाई कैसे कम हो सकती है? मार्केट में money सप्लाई कम करने का ओपन मार्केट ऑपरेशन के थ्रू मार्केट में money सप्लाई कैसे कम हो सकती है? जैसे अगर आरबीआई क्या करे, सिक्योरिटीज़ की क्या करे, सिक्योरिटीज़ मार्केट में क्या करे, एक तरीके से मार्केट से, हम्म, क्या बताइए आप, सेल करें कि परचेज करें? अगर देखिए सेल करती, हम आपको, मैं आपको कोई चीज़ अगर बेचता हूँ, ठीक है, तो मैं आपको अगर कोई चीज़ बेचूँगा तो क्या होगा, आपके पास सिक्योरिटीज़ जाएँगी। मान लीजिए आरबीआई अगर मार्केट में सिक्योरिटीज़ सेल करती है, ठीक है, तो मार्केट में अगर सिक्योरिटीज़ सेल करेगी तो मार्केट में सिक्योरिटीज़ जाएँगी और मार्केट से पैसा आरबीआई के पास आएगा कि नहीं आएगा? तो आरबीआई क्या करती है, इन्फ्लेशन के टाइम money सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए, ताकि इन्फ्लेशन और ना बढ़ जाए, तो मार्केट में क्या करती है, सेल करती है सिक्योरिटीज़। मार्केट में जैसे ही सेल करती है सिक्योरिटीज़ तो मार्केट में सिक्योरिटीज़ जाती हैं और मार्केट से पैसा उनके पास आ जाता है, ठीक है। और डिफ्लेशन के टाइम क्या करती है, परचेज करती है सिक्योरिटीज़। परचेज जब हम कोई चीज़ करते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने आपसे कोई चीज़ परचेज करी तो मैं आपसे, मैं आपसे चीज़ ले रहा हूँ और आपको मैं पैसे दे रहा हूँ, तो अगर मार्केट से कोई चीज़ परचेज करेंगे तो मार्केट में पैसा जाएगा और मार्केट से सिक्योरिटीज़ आरबीआई के पास आती हैं, ठीक है ना। तो आप हमेशा ध्यान रखिए कि इन्फ्लेशन के टाइम क्या करती है आरबीआई, इन्फ्लेशन के टाइम आरबीआई सिक्योरिटीज सेल करती है, क्योंकि उसे लिक्विडिटी सोक अप करनी है, सोखनी है, ठीक है ना, सोक अप करनी, सोक अप मतलब समझते हैं, सोखनी है, एक तरीके से लिक्विडिटी को सोखना है। क्यों लिक्विडिटी क्यों सोखना है? लिक्विडिटी मतलब होता है कैश। कैश को क्यों सोखना है? क्योंकि ऑलरेडी मार्केट में इतना ज़्यादा कैश है कि इन्फ्लेशन हो रखा है भाई, मार्केटिंग मार्केट में इतनी ज़्यादा महँगाई ऑलरेडी है कि इन्फ्लेशन हो रखा है, तो मार्केट जो मार्केट में कैश है, मार्केट में जो कैश है, लिक्विडिटी है, उसको सोखना है, तभी इन्फ्लेशन हमारा कंट्रोल हो सकता है। तो सोखने के लिए लिक्विडिटी को क्या करते हैं, सेल करते हैं। सेल करेंगे तो मार्केट में सिक्योरिटी जाएँगे और मार्केट से पैसा आरबीआई के पास आ जाएगा। और डिफ्लेशन टाइम मार्केट में लिक्विडिटी नहीं है, तो लिक्विडिटी जब नहीं है तो मार्केट में लिक्विडिटी को और रिलीज़ करना है। लिक्विडिटी मतलब होता है कैश, लिक्विडिटी को और क्या करना है, रिलीज़ करना है। तो जब लिक्विडिटी को रिलीज़ करना है तो मार्केट से हम लोग क्या करेंगे, सिक्योरिटी परचेस करेंगे। जब हम कोई चीज़ परचेस करते हैं तो हम सामने वाले को पैसा देते हैं, तो मार्केट में पैसा पैसा जाएगा, मार्केट में पैसा जाएगा तो money सप्लाई बढ़ेगी, money सप्लाई बढ़ेगी तो लोगों की इनकम बढ़ेगी, लोगों की इनकम बढ़ेगी तो डिमांड ज़्यादा करेंगे, ठीक है ना। यही चीज़ें लिखी हैं, इसको आपको पढ़ना है।
ठीक है। अब दो तरीके के ओपन मार्केट ऑपरेशन होते हैं, ये आपको ध्यान रखना। एक दो तरीके के ओपन मार्केट ऑपरेशन होते हैं, ठीक है। एक होता है आउटराइट ओपन मार्केट ऑपरेशन, एक होता है रेपो ओपन मार्केट ऑपरेशन, ठीक है। Outright open market operation permanent in nature होते हैं, ठीक है ना। They are discussed above, जो हमने ऊपर पढ़े हैं ना, ऊपर ये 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 ओपन मार्केट ऑपरेशन, ये एक तरीके से क्या है, आउटराइट ओपन मार्केट ऑपरेशन है। क्या है, outright open market operation. Open market operation दो तरीके के होते हैं, एक होता है आउटराइट ओपन मार्केट ऑपरेशन, एक होता है रेपो ओपन मार्केट ऑपरेशन, ठीक है। तो हमने ऊपर क्या कहते हैं कि ओपन मार्केट ऑपरेशन जो पढ़ा है उसे हम क्या बोलते हैं, आउटराइट ओपन मार्केट ऑपरेशन, ठीक है। These are discussed above. The other type repo open market operation होता है, देयर इज अ प्रॉमिस. इसमें क्या होता है कि रेपो जो ओपन मार्केट ऑपरेशन होता है इसमें क्या होता है, सिक्योरिटीज़ की रीपर्चेजिंग का प्रॉमिस करा जाता है। मैं बताऊंगा ये, ठीक है, आप अभी समझ लीजिए, ठीक है। सिक्योरिटीज़ की क्या करें, री रीपर्चेजिंग का प्रॉमिस करा जाता है। इसको मैं बताऊंगा अभी, बहुत अच्छे से बताऊंगा। रेपो रेट हम समझते हैं, फिर इसमें आप लोग समझ जाएंगे चीज़, ठीक है। अब देखिए रेपो रेट क्या होता है भाई, रेपो रेट क्या होता है, एक मिनट, हाँ, रेपो रेट क्या होता है। रेपो रेट बहुत ही कंफ्यूजन होता है, कुछ लोग रेपो रेट और बैंक रेट को, बैंक रेट को इक्वली मानते हैं, ठीक, बट ऐसा नहीं होता है। बैंक रेट जो होता है लॉन्ग टर्म पीरियड के लिए होता है, रेपो रेट जो होता है शॉर्ट टर्म पीरियड के लिए होता है। रेपो रेट मतलब होता है, रेपो रेट मतलब जैसे मान लीजिए रेपो रेट भी वही है जिस रेट में आरबीआई पैसा लेंड करती है कॉमर्शियल बैंक को, रेपो रेट भी वही है जो बैंक रेट है, बट इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आरबीआई है, ये एसबीआई है, ये पब्लिक है। जिस रेट में आरबीआई पैसा लेंड कर रही है एसबीआई को, वो है रेपो रेट, ठीक है। बट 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 मान लीजिए आरबीआई ने पैसा लेंड करा एसबीआई को फाइव परसेंट के हिसाब से, तो ये हमारा हो गया रेपो रेट। बट क्या होता है कि जब रेपो रेट में आरबीआई पैसा लेंड करती है कॉमर्शियल बैंक को, तो साथ में सिक्योरिटीज़ भी रखवाती है। साथ में क्या करती है, सिक्योरिटीज़ भी रखवाती है। मैंने आपको बैंक रेट में क्या होता है, बैंक रेट में जब लोन में पैसा देती है जो हमारी आरबीआई है, वो सिक्योरिटीज़ नहीं रखवाती है इन एक्सचेंज में, ठीक है। बट क्या कहते हैं कि आरबीआई क्या करती है, आरबीआई जब बैंक रेपो रेट के थ्रू लोन देती है कॉमर्शियल बैंक को, तो सिक्योरिटीज़ रखवाती है, ठीक है। तो सिक्योरिटीज़ जब रख तो सिक्योरिटीज़ जब रखवाती है तो क्या होता है, सिक्योरिटीज जैसे मान लीजिए मैं आपको फिर से एक समझा रहा हूँ, देखिए जैसे ये है आरबीआई, ये है एसबीआई और ये है पब्लिक, ठीक है। आरबीआई ने क्या करा, मान लीजिए कुछ भी पाँच हज़ार रुपये दिए, फाइव के रुपीज़ दिए एसबीआई को, और एसबीआई से एट परसेंट का रेपो रेट चार्ज करा, एट परसेंट के हिसाब से आपको वापस करना है, ठीक है। और एट परसेंट के हिसाब से वापस तो करना है, साथ ही साथ एसबीआई से उन्होंने क्या रखवा ली, सिक्योरिटीज़ रखवा ली। क्या रखवा ली, सिक्योरिटीज़ रखवा ली, ठीक है, सिक्योरिटीज़ रखवा ली।
साथ में क्या रखवा ली, सिक्योरिटीज़ रखवा ली, ठीक है। तो सिक्योरिटीज़ रखवाने से क्या हुआ, सिक्योरिटीज़ रखवाने से क्या हुआ कि बैंक रेट में हमारी आरबीआई सिक्योरिटी नहीं रखवाती थी, बट यहाँ हमारी सिक्योरिटीज़ रखवा ली, ठीक है। तो सबसे पहली बात, आरबीआई ने पैसा लेंड करा कॉमर्शियल बैंक को, और कॉमर्शियल बैंक ने क्या करा, कॉमर्शियल बैंक ने वही पैसा लोन दे में देगी लोगों को, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप ये समझिए, आरबीआई ने पैसा लेंड करा कॉमर्शियल बैंक को और आरबीआई ने साथ ही साथ सिक्योरिटीज़ भी रखवा ली, ठीक है। और साथ में आरबीआई ये भी बोलती है कि जो आप अभी एक तरीके से एक रुकिए, मैं आपको एक छोटा सा डायग्राम बनाता हूँ। ये है आरबीआई, ये है एसबीआई, ठीक है। आरबीआई ने फाइव थाउजेंड रुपीज़ लेंड करे किसको, एसबीआई को, और साथ ही साथ आरबीआई ने ये भी बोला कि फाइव परसेंट के हिसाब से या एट परसेंट के हिसाब से, एट परसेंट के हिसाब से आपको हमें वापस करना है, ठीक है। और साथ ही साथ आरबीआई ने ये भी बोला कि सिक्योरिटीज़ आप रखिए, जो मैं पैसा आपको दे रहा हूँ उसके एक्सचेंज में सिक्योरिटीज़ भी रखिए। साथ ही साथ आरबीआई ये भी बोलती है कि जो हम आपसे एक तरीके से अभी सिक्योरिटी परचेस कर रहे हैं, भाई एक बात बताइए, अगर मैं आपको क्या कहते हैं कि पैसे दे रहा हूँ और आपसे सिक्योरिटी रखवा रहा हूँ, तो एक तरीके से मैं आपसे क्या कर रहा हूँ, सिक्योरिटी परचेज ही तो कर रहा हूँ। तो मैं आपको पैसा दे रहा हूँ, सिक्योरिटी रखवा रहा हूँ आपसे, तो एक तरीके से मैं आपसे सिक्योरिटी क्या कर रहा हूँ, परचेज कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो जब मैं आपसे सिक्योरिटी परचेज कर रहा हूँ तो आफ्टर फोर्टीन डेज आरबीआई ये बोलती है कि जो मैं आपसे अभी सिक्योरिटी परचेज कर रही हूँ, कर रहा हूँ जो भी है, तो सिक्योरिटी जो अभी परचेज कर रहा हूँ मैं, वो आफ्टर फोर्टीन डेज आपको रीपरचेज करनी होगी। आरबीआई क्या बोलती है, जो अभी हम लोग आपसे सिक्योरिटी परचेज कर रहे हैं वो आपको क्या करनी पड़ेंगी, रीपरचेज करनी पड़ेंगी आफ्टर फोर्टीन डेज, ठीक है। मतलब कि रेपो रेट को हम लोग रीपरचेज रेट भी बोलते हैं, ठीक है। तो जैसे सिक्योरिटी रखवाई जो भी आरबीआई ने आज एक तरीके से परचेज करी, तो वो आपको एसबीआई वाले क्या करेंगे, वो चौदह दिन बाद रीपरचेज करते हैं। रीपरचेज करेंगे तो रीपरचेज करने में जैसे मैंने आपसे कोई चीज़ परचेज करी तो आप अगर रीपरचेज करने आएंगे मुझसे तो पहले मुझे आप पैसा वापस करेंगे ना। भाई सिंपल सी बात है, अगर मैं आपसे कोई, मान लीजिए आप लोग हैं, तो आपसे मैं कोई सिक्योरिटी परचेज कर रहा हूँ, तो आपने मुझे सिक्योरिटी दी, मैंने आपको पैसा दे दिया, ठीक है। बट आप फिर से वो रीपरचेज करने आए सिक्योरिटीज़ अगर मेरे पास, तो क्या होगा कि आप मुझे पहले पैसा वापस करेंगे और मुझसे सिक्योरिटी ले जाएंगे, ठीक है ना। तो वही बात है, परचेज रीपरचेज एक खेल खेल दिया है, ठीक है ना। तो वही चीज़ है, रीपरचेज रेपो रेट को हम लोग इसलिए रीपरचेज रेट भी बोलते हैं क्योंकि आफ्टर फोर्टीन डेज बाद कॉमर्शियल बैंक को वही सिक्योरिटीज़ क्या करनी पड़ती है, आरबीआई से रीपरचेज करनी पड़ती है, ठीक है। एक एग्रीमेंट साइन करवाती है एक तरीके से आरबीआई कि पहले तो पैसा देती है, साथ ही साथ रेपो रेट भी चार्ज करती है और साथ में सिक्योरिटी परचेज करती है। फिर बोलती है कि आफ्टर फोर्टीन डेज एक एग्रीमेंट साइन कराती है, उसमें बोलती है after fourteen days you have to repurchase that securities, ठीक है। तो ये पूरा काम चलता है, ठीक है। अब होता क्या है कि मान लीजिए हो गया इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन हो गया। तो इन्फ्लेशन टाइम क्या होता है, रेपो रेट इंक्रीज कर दिया जाता है। रेपो रेट क्या कर दिया जाता है, इंक्रीज कर दिया जाता है। क्यों भाई, रेपो रेट मतलब क्या होता है, जिस रेट में आरबीआई पैसा लेंड कर रही कॉमर्शियल बैंक को, अब वो रेट अगर बढ़ा दिया जाएगा, जिस भी रेट में, मान लीजिए एट परसेंट में लेंड करा जा रहा था पैसा, तो अब अगर क्या होगा, रेपो रेट नाइन परसेंट कर दिया जाएगा, टेन परसेंट कर दिया जाएगा, तो रेपो रेट जैसे ही बढ़ाया जाएगा वैसे ही क्या होगा, मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ेगा, कॉमर्शियल बैंक पब्लिक से ज़्यादा चार्ज करेंगे अब पैसा रेट में, ज़्यादा पैसा, ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज करेंगे। जब ज़्यादा rate of interest commercial bank public से चार्ज करेंगे तो पब्लिक क्या करेगी, डिस्करेज होगी। पब्लिक क्या होगी, डिस्करेज होगी। जैसे ही पब्लिक डिस्करेज होगी तो मार्केट में money सप्लाई कम हो जाएगी और इन्फ्लेशन कंट्रोल करने का जो टारगेट था वो हमारा कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। तो at the time of inflation क्या होता है, रेपो रेट इंक्रीज कर दिया जाता है और at the time of deflation repo rate क्या कर दिया जाता है, कम कर दिया जाता है। ये चीज़ आप ध्यान रखिए। रेपो रेट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रेपो रेट कुछ नहीं है, रेपो रेट सबसे पहली बात शॉर्ट पीरियड के लिए दिया जाता है। किस लिए दिया जाता है, शॉर्ट पीरियड के लिए। रेपो रेट वो रेट है जिस रेट में आरबीआई पैसा लेंड करती है कॉमर्शियल बैंक को, ठीक है, और फिर उसके बाद साथ ही साथ सिक्योरिटीज़ भी रखवाती है, साथ ही साथ क्या करती है, परचेज करती है सिक्योरिटीज़ एक तरीके से, और बोलती है कॉमर्शियल बैंक को कि after fourteen days you have to repurchase that security, ठीक है ना। एक एग्रीमेंट साइन करवाती कि अभी तो हम आपसे परचेज कर रहे हैं security, but after fourteen days you have to repurchase that security. तो फोर्टीन डेज के बाद जब रीपर्चेज करने आते हैं कॉमर्शियल बैंक वाले, तो कॉमर्शियल बैंक को पैसा वापस करना पड़ता है, तो उनको सिक्योरिटीज़ दे दी जाती है उनकी, ठीक है। और इन्फ्लेशन टाइम क्या होता है, जैसे बैंक रेट में होता था, रेपो रेट बढ़ा दिया जाता है। क्यों, रेपो रेट अगर बढ़ा दिया जाएगा तो मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी बढ़ेगा, मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी जब बढ़ेगा तो मार्केट में एक तरीके से कॉस्ट ऑफ कैपिटल कम होगी, मार्केट में money सप्लाई कम होगी, मार्केट में जब money सप्लाई कम होगी तो लोगों की इनकम भी थोड़ी कम होगी पहले से, लोगों की इनकम जब कम होगी तो लोग लोग डिमांड जब कम करेंगे, लोग डिमांड जब कम करेंगे तो इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा, कंट्रोल हो जाएगा। और यही होता है रिवर्स रेपो रेट में, रेपो रेट डिक्रीज कर दिया जाता है at the time of deflation. At the time of deflation जब रेपो रेट कम करा जाएगा तो क्या होगा, मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम होगा, मार्केट रेट ऑफ इंटरेस्ट भी कम होगा तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल भी पहले से कम हो जाएगी। पहले से लोगों को पैसा लेना आ, सस्ता पड़ेगा बैंकों से, जब पैसा लेना सस्ता पड़ेगा लोगों को तो लोगों की इनकम बढ़ेगी एक तरीके से, लोगों की इनकम बढ़ेगी तो लोग डिमांड ज़्यादा करेंगे, और लोग डिमांड ज़्यादा जब करेंगे तो डिफ्लेशन कंट्रोल हो जाएगा। सिंपल सी बात है, ठीक है ना। तो तीन हम लोगों ने पढ़े, bank rate, open market operation and repo rate. इसको आप बुक से भी जरूर पढ़िए, ठीक है ना, तभी आपको समझ में आएगा कुछ, ठीक है। Thank you very much, keep watching gaurav economic classes.